नमस्कार दोस्तों, मैं रूपेश कुमार और आप देख रहे हैं bol bulbul. दोस्तों, आज का वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा, जो C Power Breaker रहते हैं, l & t का C Power Breaker, air circuit breaker, उसका Safety Interlocks क्या-क्या रहते हैं, Safety Interlocks कैसे काम करते हैं, और फिर l & t जो C Power Breaker रहता है उसका हम जो मेंटेनेंस करते हैं, मेंटेनेंस करने का प्रोसीजर क्या है, पूरा डिटेल में मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें दोस्तों। दोस्तों, हमने ये ब्रेकर का पैनल डोर को खोल दिया है, लेकिन जनरली हम जो ब्रेकर को रैक इन करते हैं, रैक आउट करते हैं, उसी समय हम पैनल डोर को बंद करना पड़ता है। तो मेरा ये यहाँ का मकसद है कि आप ये वीडियो को अच्छी तरह से समझें, तो इसीलिए मैंने पैनल का डोर को खोल दिया है ताकि एक सेफ्टी के बारे में आपको मैं समझा सकूं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि अभी हमने इसको रैक आउट करने का कोशिश कर रहे हैं। देखिए उसका जो हैंडल है, रैक आउट हैंडल, उससे हम इसको अभी रैक आउट करने की कोशिश करते हैं। जब भी हम इसको लेफ्ट साइड घुमाएंगे तो ये रैक आउट होगा। राइट साइड यानी क्लॉकवाइज का मूवमेंट से अगर हम इसको घुमाएंगे तो ये ब्रेकर इन होता जाएगा। ये दोस्तों, ये ब्रेकर अभी कौन सा पोजीशन में है? ब्रेकर अभी सर्विस पोजीशन में है। ये हैंडल को बहुत ज़्यादा फोर्स करने पर भी ये देखिए लेफ्ट साइड की तरफ मूवमेंट नहीं हो रहा है। तो ये क्यों हो रहा है दोस्तों? क्योंकि हमने डोर को खोल दिया है। तो इसका सेफ्टी ये बता रहा है कि अगर आप डोर को खोला रखेंगे तो ये ब्रेकर कभी रैक इन या रैक आउट नहीं होगा। इसीलिए हमने देखिए इसका एक जो लेफ्ट साइड में एक नॉब निकला था, उसको बोलते हैं डोर, डोर इंटरलॉक, उसको हमने प्रेस कर दिया है। प्रेस करने के बाद ही ये अभी रैक आउट हो रहा है, धीरे धीरे बाहर की तरफ आ रहा है। जैसे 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 हम इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं, ये ब्रेकर धीरे धीरे आउट होता आ रहा है। देखिए दोस्तों, अभी ये पूरा रैक आउट पोजीशन में आ गया, यानी ये आइसोलेटेड पोजीशन में आ गया। जैसा कि ये इंडिकेटर आपको बता रहा है, आइसोलेटेड पोजीशन में आ गया। यहाँ पे तीन पोजीशन है, सर्विस, टेस्ट एंड आइसोलेटेड। तो ये हो गया फास्ट वाला जो इंटरलॉक रहता है, डोर इंटरलॉक, वो कैसे काम करता है आपने अभी पूरा प्रैक्टिकल इसको देखा कैसा काम करता है डोर इंटरलॉक। तो इसलिए दोस्तों, अगर आपका ब्रेकर रैक आउट या रैक इन नहीं हो रहा है तो आपको ये वाला चेक करना पड़ेगा। और एक बात देखिए दोस्तों, ये जो ब्रेकर है उसका स्प्रिंग अभी चार्ज कंडीशन में है। देखिए ये येलो दिखा रहा है, तो आप कैसे पता लगाएंगे ब्रेकर का स्प्रिंग चार्ज है कि नहीं? जनरली ब्रेकर में इंडिकेटर रहते हैं, स्प्रिंग चार्ज को देखने के लिए इंडिकेटर रहते हैं। तो मैं आपको दिखाने के लिए कि ब्रेकर स्प्रिंग चार्ज कंडीशन में भी रैक इन रैक आउट हो सकता है, इसीलिए मैं आपको ये अभी दिखाया रैक आउट करके कि ब्रेकर स्प्रिंग चार्ज कंडीशन में भी ब्रेकर रैक आउट हो सकता है, रैक इन हो सकता है। ब्रेकर में दोस्तों जो क्लोज एंड ट्रिप का जो बटन रहते हैं, पुश बटन रहते हैं, उसके नीचे दो इंडिकेटर लगे होते हैं। एक इंडिकेटर आपको बताता है कि ब्रेकर क्लोज में है या ट्रिप में है, उसका नीचे और एक इंडिकेटर है, वो बताता है कि स्प्रिंग चार्ज में है या स्प्रिंग फ्री है।
तो जैसे अभी आपने देखा कि ये ये वाला जो स्प्रिंग का चार्जिंग का इंडिकेटर था वो येलो में था। येलो का मतलब है स्प्रिंग चार्ज है, अगर ब्लैक में रहेगा तो स्प्रिंग डिस्चार्ज में है। तो ऐसे आप पता लगा सकते हैं दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे थे कि ये ब्रेकर का हमने आर्चूट, तीनों आर्चूट खोल लिया है क्योंकि ये थ्री पोल का ब्रेकर है। और आर्चूट खोलने के बाद अभी हम इसका कॉन्टैक्ट्स को चेक करेंगे दोस्तों। कॉन्टैक्ट यानी फिक्स्ड एंड मूविंग, दो कॉन्टैक्ट्स रहते हैं, फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, मूविंग कॉन्टैक्ट्स। ये हो गया। और, और ये ब्रेकर थ्री पोल का ब्रेकर है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए दोस्तों, ये जो रेड वाला दिखाई दे रहा है ये हो गया उसका safety shutter, breaker safety shutter. यानी ब्रेकर को जब आप अंदर घुसाएंगे तभी ये ओपन कंडीशन में रहेगा, अंदर घुस जाएगा। जब हम ब्रेकर को आउट कर देंगे, बाहर निकाल देंगे, ये ऑटोमेटिक डोर को क्लोज कर देगा, शटर को बंद कर देगा, ताकि बाहर का कुछ भी सामान बस बार से टच ना हो। ये, ये और एक इम्पोर्टेंट सेफ्टी फीचर रहता है ब्रेकर का। अभी देखिए दोस्तों, ये जो ब्रेकर है अभी ब्रेकर फ्री कंडीशन में है, यानी स्प्रिंग चार्जिंग नहीं हुआ है। इस कैसे पता चल रहा है? उसका जो इंडिकेटर देखिए, नीचे वाला इंडिकेटर ब्लैक दिखाई दे रहा है। अगर वो येलो कलर का नजर आए तो समझ लेने का स्प्रिंग चार्ज है, और ब्लैक कलर का हो जाए तो स्प्रिंग चार्ज नहीं है। तो इसीलिए हमने इसको क्लोज करने का कोशिश कर रहे थे, लेकिन ये क्लोज नहीं हो रहा था। तो इसे पता, इससे मालूम हो गया कि ये सेफ्टी भी सही काम कर रहा है, स्प्रिंग चार्ज नहीं है तो ब्रेकर क्लोज भी नहीं हो रहा है। हमने ब्रेकर को मैनुअली चार्ज कर दिया है, स्प्रिंग चार्ज कर दिया है। ये हैंडल से आप ऐसे घुमा के मैनुअली स्प्रिंग को चार्ज कर सकते हैं, और चार्ज करने से ये जो इंडिकेटर था, इंडिकेटर अभी येलो में कन्वर्ट हो गया, यानी स्प्रिंग चार्ज हो गया। अभी हम इसको क्लोज करेंगे तो क्लोज वाला बटन को दबाइए, जोर से दबाने पर ये देखिए अभी ये क्लोज हो गया। पहले जो नीचे का स्प्रिंग सब दिखाई दे रहा था, अभी इसको क्लोज वाला बटन को दबाने से ये पूरा क्लोज हो रहा है। दोस्तों ये बहुत ही ये और एक सेफ्टी का इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप ये क्लोज करते समय वहाँ पे कुछ भी सामान मत रखिए या अपना हाथ को वहाँ से दूर रखिए। दोस्तों हमने सिर्फ आपको समझाने के लिए ये वीडियो का शूट किया है, लेकिन कभी भी ये ओपन कंडीशन में आप इसको चार्ज ना करें या ऑन ना करें तो सबसे अच्छा है, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है। अगर आपका कोई चीज़ अंदर फंस जाएगा तो फिर ये बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है, आपको शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है। तो जब भी आप ये क्लोज करें, Air Circuit Breaker को आप क्लोज करें तो हमेशा सेफ्टी का ध्यान रखें। क्लोज करते समय खासकर बहुत ज़्यादा सेफ्टी का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अभी हम उसका फ्रंट कवर को खोल रहे हैं। अभी देखिए ऑफ में है, स्प्रिंग डिस्चार्ज है। इसी कंडीशन में ही आप ब्रेकर को खोलिए। फ्रंट डोर को आप उसका खोलने का तरीका बहुत ही सिंपल है। उसका जो स्प्रिंग चार्ज हैंडल है उसको पहले खोल दीजिए, फिर चारों साइड पे चार स्क्रू लगे होंगे, स्क्रू को भी आप खोल दीजिए। उसके बाद खोलने के बाद दोस्तों अभी मेंटेनेंस का प्रोसीजर क्या क्या हमको मेंटेनेंस करना पड़ेगा। जैसा कि आप जानते हैं हमेशा हमको थोड़ा डस्ट का साफ सफाई कर लेना चाहिए, इसीलिए थोड़ा ब्लोअर का इस्तेमाल करके पूरा अच्छे तरीके से ब्रेकर का ब्लोइंग करवा दीजिए। ब्रेकर का ब्लोइंग के साथ साथ पैनल का भी ब्लोइंग कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि पैनल में भी आपका वोल्ट मीटर, आमीटर, इंडिकेशन और कुछ स्विचेस ये भी रहते हैं, तो उसका भी एक बार क्लीन भी कर दीजिए। दोस्तों देखिए जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग चार्ज है कि नहीं आप कैसे पता लगाएंगे। जनरली स्प्रिंग जब चार्ज रहता है तो स्प्रिंग टेंशन में रहता है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं ब्रेकर में क्या क्या सब पार्ट्स लगे रहते हैं, ब्रेकर कैसे काम करता है, कैसे क्लोज होता है, कैसे ट्रिप होता है। तो पहले देखिए दोस्तों, नीचे से ये वाला जो येलो वाला आपको दिखाई दे रहा है वो हो गया उसका ट्रिप कॉयल। ट्रिप कॉयल कैसे काम करता है? ट्रिप कॉयल यानी जब ब्रेकर क्लोज में रहेगा तब हम उसको जब ट्रिप कमांड देंगे तो ये ब्रेकर ट्रिप होता है, क्लोज एंड ट्रिप। तो कैसे हो जाता है? ट्रिप होता है मतलब ब्रेकर पूरा रिलीज हो जाता है, ओपन हो जाता है। तो देखिए दोस्तों, ये जो नीचे वाला जो आपको दिखाई दे रहा है टेस्टेड लिखा हुआ है, वो है उसका ट्रिप कॉयल। ये वाला देखिए दोस्तों, ट्रिप कॉयल। ट्रिप कॉयल का अंदर अगर सप्लाई जाएगा तो ये ब्रेकर को ट्रिप कर, करा देगा। और ये सामने से कैसे होता है देखिए, उसका मैकेनिज्म इसी तरह से काम करते हैं। ऊपर वाला जो देखिए टॉप में है, देखिए उसको प्रेस किया तो नीचे वाला जो मैकेनिज्म है वो भी हिल रहा है, और पूरा ये हिलते हिलते देखिए वो जा रहा है ट्रिप कॉयल के पास जा रहा है। तो इसी तरह से ये काम करते हैं। बहुत सारा स्प्रिंग लगे होते हैं और ये पूरा मैकेनिज्म ऊपर से प्रेस करने से नीचे तक ये वाला जाके प्रेस कर देता है। ट्रिप कॉयल जिसको प्रेस करता है ये वाला उसको भी सेम को प्रेस करता है। तो ये हो गया हमारा ट्रिप कमांड कैसे काम करता है। हम मैनुअली ट्रिप करें या चाहे सप्लाई देके इलेक्ट्रिकली क्लोज करें या ट्रिप करें, ये ऐसा काम करता है। ट्रिप कॉयल ऐसा काम करता है। अभी दोस्तों हमने तो ये आर्चूट को खोल दिया था। मेंटेनेंस करने के लिए आपको उसका जो कॉन्टैक्ट्स हैं, कॉन्टैक्ट्स को आपको क्लीन करना पड़ेगा। तो आप सीआरसी का मदद से कॉन्टैक्ट को क्लीन, क्लीन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे ये बहुत ही केयरफुली आपको करना पड़ेगा, क्योंकि ये देखिए स्प्रिंग पूरा डिस्चार्ज में है। स्प्रिंग अगर चार्ज में रहेगा तो स्प्रिंग पूरा टेंशन में रहेगा। ये स्प्रिंग को देख के या पता कर सकते हैं कि स्प्रिंग चार्ज में है या स्प्रिंग फ्री है। अभी देखिए फ्री कंडीशन में इसे स्प्रिंग सिकुड़ गया है। अगर टेंशन में रहेगा तो मान लीजिए कि स्प्रिंग चार्ज में है। देखिए दोस्तों बहुत सारा इक्विपमेंट्स हैं, क्या क्या सब इक्विपमेंट्स है आपको दिखाई दे रहा है। ज़्यादातर स्प्रिंग आपको दिखाई दे रहा है। और देखिए दोस्तों ऊपर में एक स्प्रिंग चार्जिंग मोटर है। ये स्प्रिंग चार्जिंग मोटर को अगर हम सप्लाई दे देंगे तो ये हमारा स्प्रिंग को पूरा फुल्ली चार्ज कर देगा, टेंशन में ले आएगा।
और देखिए देखो दोस्तों, नीचे का जो रोलर है, रोलर को भी आपको हल्का सा लुब्रिकेंट का यूज करके उसको फ्री करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो ट्रिपिंग मैकेनिज्म है, अगर ट्रिपिंग मैकेनिज्म फ्री नहीं रहेगा तो फिर ये ट्रिप सर्किट काम नहीं करेगा। तो क्या फ़ायदा ब्रेकर लगाने का? ब्रेकर का तो यही फ़ायदा है कि अगर शॉर्ट सर्किट या ओवरलोड हो तो ब्रेकर ट्रिप करे, लेकिन अगर ब्रेकर को कॉयल को कमांड जा रहा है, ट्रिप कमांड जा रहा है, लेकिन उसका मैकेनिज्म जाम हो तो ब्रेकर ट्रिप नहीं होगा। तो क्या फ़ायदा फिर ये ट्रिप ब्रेकर लगाने का और ट्रिप सर्किट लगाने का। तो इसीलिए ब्रेकर को हमेशा सही तरीके से मेंटेनेंस करना चाहिए, हर एक पार्ट का क्लीन करना चाहिए, लुब्रिकेशन सही होना चाहिए, ताकि थोड़ा सा कमांड जाएगा तो भी ये ट्रिप करवा देगा। जैसा कि आज दोस्तों आपने देखा, इसका कॉन्टैक्ट्स पूरा क्लीन था, आर्चूट भी क्लीन था, फिर भी हमने उसको बहुत अच्छे तरह से साफ़ सुथरा किया है। सो सी आर सी लगा के उसका पूरा क्लीन किए हैं। और जहाँ पे लुब्रिकेशन करना था वहाँ पे थोड़ा थोड़ा जितना सारा मूविंग पार्ट्स था, सभी मूविंग पार्ट्स को हमने थोड़ा थोड़ा लुब्रिकेशन कर दिया। वो फ्री है कि नहीं हमने पूरा चेक कर लिया दोस्तों। तो दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, अभी उसका आर्चूट को हम दोबारा लगा देंगे, जैसे खोले थे उसे हम उसी तरह से उसे लगा देंगे। और फिर उसका ब्रेकर का फ्रंट कवर को अभी हम लगा रहे हैं, जैसे खोले थे सेम उसी टाइप को हम लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये जो ब्रेकर है l & t का 800 एम्पियर का ब्रेकर है। इसका आपका नेम प्लेट से दिखाई दे रहा है कितना एम्पियर का ये मेगर है। तो यहाँ पे लिखा गया है देखिए I C U I C W I C S ऐसा लिखा गया है। तो इसके ऊपर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है दोस्तों। तो ऐसा क्यों लिखा जाता है ब्रेकर के ऊपर, आप चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं। तो इसके बारे में भी आपको मालूम हो जाएगा क्यों ब्रेकर के ऊपर I C U, I C S, I C W लिखा जाता है। तो अभी देखिए दोस्तों, ये ब्रेकर अभी स्प्रिंग फ्री था, अभी हम इसको स्प्रिंग को चार्ज कर रहे हैं। मैनुअली आप उसको ऐसे घुमा के स्प्रिंग को चार्ज कर सकते हैं। चार्ज करने के बाद ये नीचे वाला इंडिकेटर देखिए अभी येलो हो गया, येलो हो गया, इसका मतलब है कि स्प्रिंग चार्ज हो गया। अभी देखिए अभी हम इसको क्लोज कर रहे हैं। तो क्लोज करना पर ये देखिए अभी ऑन हो गया। तो ये ब्रेकर यानी ब्रेकर सही काम कर रहा है। तो ब्रेकर को अभी हमने रैक आउट पोजीशन पे रखा है। आइसोलेटेड पोजीशन एक होता है और रैक आउट पोजीशन और एक होता है। चार पोजीशन रहते हैं दोस्तों। एक होता है आपका जो सर्विस पोजीशन, टेस्ट पोजीशन और आइसोलेटेड पोजीशन, और एक पोजीशन रहता है पूरा रैक आउट पोजीशन। तो अभी दोबारा हम इसको फिर दोबारा इसको हम चार्ज कर रहे हैं। तो क्यों चार्ज कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ब्रेकर को आपको बार बार टेस्ट करना पड़ेगा। रैक आउट कंडीशन में बाहर रखे आपको उसको तीन चार बार टेस्ट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ब्रेकर सही तरह से ऑपरेट हो रहा है।
मैनुअली क्लोज करेंगे, फिर मैनुअली उसको ट्रिप करवा देंगे, तो ये पता चलेगा कि सही काम कर रहा है कि नहीं। तो, तो दोस्तों अभी और एक इंटरलॉक के बारे में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। वो देखिए उसका जो होता है रैकिन इंटरलॉक। रैकिन इंटरलॉक यानी अभी हम बैक ब्रेकर को रैकिन कर रहे हैं, लेकिन ब्रेकर रैकिन नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि उसका जो लेफ्ट साइड में देखिए जहाँ पे रैकिन हैंडल लगा हुआ है उसके लेफ्ट साइड में एक है, उसको बोलते हैं रैकिन इंटरलॉक। यानी जब भी आपको रैकिन करना हो या रैकआउट करना हो, उसको आपको अंदर दबा के उसको लॉक करना पड़ेगा। लॉक पोजीशन करने से ही ये रैकिन होगा या रैकआउट होगा। अभी उसका देखिए पोजीशन है, उसको हमने प्रेस करके लॉक पोजीशन में रख दिया है। वहाँ पे भी लिखा होता है दोस्तों, लिखा हुआ है कि कैसे आपको ये लॉक करना है। प्रेस करके किस तरफ प्रेस करेंगे तो लॉक होगा, फिर किस तरफ प्रेस करेंगे तो अनलॉक हो जाएगा, घुमाएंगे तो। अभी देखिए ये धीरे धीरे घुमाने से ये सर्विस पोजीशन की तरफ जा रहा है और अभी सर्विस पोजीशन में आ गया। ये देखिए दोस्तों, push and lock before racking ये लिखा जाता है, अनलॉक फॉर क्लोजिंग। तो अभी ये तो पुश पोजीशन में है, पुश पोजीशन पे होते हुए क्या ये क्लोज हो सकता है क्या? लिखा गया है अनलॉक फॉर क्लोजिंग, यानी उसको अनलॉक करना पड़ेगा, इसके बाद ये ब्रेकर क्लोज होगा। तो ये इंटरलॉक सही काम कर रहा है कि नहीं, इसको भी हम चेक कर लेंगे। तो देखिए स्प्रिंग चार्ज का इंडिकेटर येलो है, यानी स्प्रिंग चार्ज में है। अभी हम इसको क्लोज किया, क्लोज किया, जब भी क्लोज किया तो अब ये ऑन नहीं हुआ दोस्तों, क्लोज नहीं हुआ और उसका स्प्रिंग रिलीज हो गया। अब दोबारा इसको हम अनलॉक करके देखते हैं दोस्तों, रैकिन इंटरलॉक को अनलॉक करके देखते हैं। दोबारा इसको हमको फिर से चार्ज करना पड़ेगा। अभी चार्ज कर दिया, अभी ये येलो हो गया। अभी देखिए ये अनलॉक पोजीशन में है और ये चार्ज है। ब्रेक, ब्रेकर को अभी हम ऑन करेंगे। ब्रेकर को जब भी क्लोज किया, ये देखिए ऑन हो गया और नीचे वाला स्प्रिंग, स्प्रिंग डिस्चार्ज हो गया। तो दोस्तों ये ऐसा काम करता है और जब भी हम इसको दबा देंगे तो फिर ये ट्रिप करवा। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो देखते रहिए bol bulbul. बहुत बहुत धन्यवाद।